हाय फ्रेंड्स, मैं हूं उपेंद्र कुमार पांडे। आप देख रहे हैं PANDIT UPENDRA STUDY CLASSES में। आज का टॉपिक है, जैसा कि आप लोग को बताया गया था, automobile Engineering के सेकंड वाले चैप्टर के बारे में बात करेंगे। जैसा कि आप लोग को पता है कि नेक्स्ट क्लासेस में आपको कुछ टॉपिक के बारे में मिले थे। आज का टॉपिक है तो अंतिम ड्राइव, यानी कहने का मतलब है कि जो आपका over drive होता है, over drive क्या होता है, over drive के कार्य सिद्धांत क्या होते हैं, over drive किस प्रकार से लगते हैं और किस प्रकार से हटते हैं, इनके बारे में स्टेप बाय स्टेप जानेंगे। तो यहाँ पे वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है, वीडियो लास्ट तक देखना है तभी आप लोग को समझ में आएगा। चलिए हम जैसा कि आप स्क्रीन के माध्यम से देख पा रहे हैं over drive क्या होता है। अब over drive क्या होता है कि यहाँ पे पहले हम डिफिनीशन के माध्यम से देखेंगे। डिफिनीशन के माध्यम से देखने के बाद आपको फिगर के माध्यम से सुनिश्चित करवा दिया जाएगा, तब फिर उसके बाद आगे बढ़ेंगे। अब यहाँ पे पहले पढ़ेंगे over drive. Over drive क्या होता है, तो over drive गियर अनुपात बढ़ाने के लिए होता है, यानी जो आपका गियर होता है उसको बढ़ाने के लिए किसका प्रयोग करते हैं आपका, तो over drive का प्रयोग किया जाता है। आगे देखेंगे तो यह गियर बॉक्स और प्रोपेलर शाफ्ट के बीच में लगी होती है। कहाँ लगी होती है over drive, कहाँ लगाया जाता है, तो आपका जो गियर बॉक्स होता है और एक प्रोपेलर शाफ्ट होता है, इनके बीच में लगाई जाती है। आगे देखेंगे, इससे लंबी यात्रा में अपेक्षाकृत कम इंजन स्पीडों पर गाड़ी अधिक मात्रा पर चल सकती है। यानी कहने का मतलब है जो यहाँ पे over drive कब लगाया जाता है कि जब आपको ज़्यादा से ज़्यादा तेज़ में गाड़ी की मात्रा में, यानी गाड़ी की स्पीड करनी होती है। ठीक है, क्या बताया गया, अपेक्षाकृत अपेक्षाकृत कम इंजन स्पीडों पर गाड़ी की अधिक मात्रा में, यानी जो इंजन की स्पीड है वो कम मात्रा में और गाड़ी की जो गति होती है अधिक मात्रा में करने के लिए किसका प्रयोग करते हैं, तो over drive का प्रयोग किया जाता है। इसका कहने का मतलब है कि आप लोग ध्यान से दीजिए कि अगर किसी भी मशीन का अगर यूज कर रहे हैं तो जो उसका इंजन हो बहुत कम चले और बल्कि जो स्पीड हो वो बहुत ज़्यादा हो, इनको करने के लिए मतलब ये प्रोसेस अपनाने के लिए किसका प्रयोग करते हैं, तो over drive का प्रयोग करते हैं। ठीक है, आगे देखेंगे, इससे इंजन के भागों में कम घिसाई होती है। जब आपका इंजन कम चलेगा तो जो पार्ट लगे होते हैं वो क्या होते हैं आपके, कम ही तो घिसेंगे। ठीक है, आगे बात करें, क्योंकि इसकी कम गति पर घर्षण गति का क्षति कम होती है, इसलिए over drive ईंधन की बचत भी कम होती है। Over drive के कौन-कौन से फायदे होते हैं, तो over drive के दो फायदे होते हैं। इसमें जो पार्ट लगे होते हैं उसका घिसन कम होता है और बल्कि जो फ्यूल होता है यानी ईंधन होता है उसकी बचत भी होती है over drive से। अब यहाँ पे बात करें तो आप जैसा कि आप लोग को फिगर के माध्यम से दिखा दें तो यहाँ पे आपका over drive कुछ आपका इस प्रकार से बनाया गया है। ठीक है, ये देखिए, ये आपका आउटपुट सॉफ्ट हो गया है और ये आपका इनपुट सॉफ्ट हो जाता है। यानी कहने का मतलब है कि जो आपका यहाँ पे इंजन के माध्यम से सॉफ्ट लगाई जाती है और ये आउटपुट के माध्यम से, यानी कहने का मतलब है जो आपको टायरों के माध्यम से, डिफरेंशियल गियर के माध्यम से यहाँ पे पहुंचाया जाता है। ठीक है, अब देखेंगे इंटरनल रिंग गियर केसिंग हो गया, मतलब कहने का मतलब जो आपका ये इस प्रकार से आवरण होता है और इसको क्या कौन घुमाता है, तो आपका ये यहाँ पे ये वाला फ्री व्हील घुमाता है, ठीक है। आगे बात करें तो ये केसिंग होता है यानी आवरण जिसे बोलते हैं, और प्लांट कैरियर होता है ये आपका यहाँ पे, और प्लांट गियर, गियर के माध्यम से क्या होता है इसका घुमा घूर्णन गति करा जाता है। अब ये वाला पार्ट क्या होता है आपका, ये वाला पार्ट क्या होता है आपका घूर्णी गति में कन्वर्ट करता है, और घूर्णन गति में मतलब कहने का मतलब है आपका कुछ इस प्रकार से रोटेट करता है, और रोटेट करने के बाद जो आपका ये गियर लगा है और ये गियर लगा है, यहाँ पे जो प्लांट दो गियर लगे होते हैं, ये गियर क्या होते हैं, ये दोनों गियर क्या करते हैं आपको इसको घुमाते हैं, यानी इसको घुमाने के बावजूद क्या होता है ये दोनों आपका आपस में घूर्णन करता है, और घूर्णन करने के बाद आपका ये पार्ट क्या होता है आपका कुछ आपका इस प्रकार से घुमाता है, और ये पार्ट क्या होता है आपका कुछ इस प्रकार से घुमाने लगता है, और घुमाने के बावजूद क्या करता है आपका ये दोनों गियर लगे होते हैं, दोनों गियर क्या होता है आपस में घुमाते हैं, फिर ये वाला पार्ट आपका घूमने लगता है, ठीक है। अब जैसा कि आप स्क्रीन के माध्यम से देख पा रहे हैं, यहाँ पे आपको सन गियर यानी गियर के माध्यम से यानी कहने का मतलब over drive दिखाया गया है, ये आपका तीन गियर लगा दिए गए हैं। अब तीनों गियर के बीच में अब ये देखिए जब आपका ये रोटेशन होगा तो क्या होता है आपका ये जब घूर्णन गति में कन्वर्ट कर रहा है तो क्या होगा, तो तीनों को घूर्णन करेगा ना, जब ये तीनों घूर्णन करेगा तो आपका कुछ आपका इस प्रकार से जो बाहरी आवरण लगा है कुछ आपका बाहरी आवरण भी तो घूमेगा, ठीक है। तो वही क्या है आपका over drive कहलाता है। अब यहाँ पे देख पा रहे हैं जैसा कि आप लोग को ये एक हटा हुआ है और एक लगा हुआ है। अब यहाँ पे किस प्रकार से देखेंगे कि कौन सा गियर क्या आपका हटा हुआ है और या फिर लगा हुआ। अब यहाँ पे देखेंगे तो जो आपका ये प्यूल है यानी जो प्योल है और बिल ऑफ रिंग इंगेज यानी कहने मतलब जो आपका क्या है आपका सन गियर पे क्या होता है आपका चढ़ा होता है। तो ये ड्राइव क्या हो रहा था आपका जो यहाँ पे हटा हुआ पोजीशन यानी कहने मतलब जो over drive over drive पे नहीं लगा हुआ है। अब यहीं पे देखेंगे तो over drive में कौन लगा, ये आपका सन गियर कंट्रोल प्लेट हो गया और ब्लैक ब्लैक रिंग और रिलेटेड हो गया। अब यहाँ पे प्यूल हो गया। अब इनके बीच में और इनके बीच में जो यहाँ पे क्या है आपका दिखाया गया वॉल का रिंग, यानी जो बॉल का रिंग है इनके दोनों के बीच में जब ये प्यूल आपके बीच में लग जाए वो क्या कहलाता है आपका, आपका जो over drive लगा हुआ माना जाता है, ठीक है। इनके माध्यम से over drive लग जाता है। अब वहीं पे जब इसे हटाया जाता है तो यहाँ पे जो बिल बाल के रिंग होता है इनके बीच में यानी ऊपर हो चढ़ जाता है, ठीक है, जो यहाँ पे प्यूल होता है, ठीक है। तो I hope guys यहाँ पे आपको जो over drive किस प्रकार से लगता है और किस प्रकार से हटता है एकदम ईजी ढंग से समझ में आ गया होगा। अब आपको एक बार फिर से सुनिश्चित कर दें कि आपका जो सन गियर है, सन गियर दिखाया गया है। अब सन गियर में जो आपका बॉल रिंग होता है, जो बॉल रिंग, यहाँ पे ये बॉल रिंग हो गया और ये भी बॉल रिंग हो गया, बॉल रिंग के ऊपर जब प्योर लग जाता है तो क्या होता है, over drive से हटा होता है। अब वहीं पे जो बॉल रिंग ये दिखाया गया और बॉल रिंग यानी बॉल रिंग के जब बीच में प्योर आ जाता है यानी प्योर आ जाता है तो क्या कहलाता है आपका लगा हुआ, over drive लगा हुआ माना जाता है, ठीक है। तो I hope guys यहाँ पे जो over drive एकदम इजी ढंग से समझ में होगा। अब नेक्स्ट वहीं पे बात करें तो यहाँ पे देखेंगे जहाँ पे over drive की डिफिनीशन यानी किस प्रकार से लगी हुई है तो उसे किस प्रकार से लिखेंगे तो यहाँ पे देख पा रहे हैं जैसा कि आप स्क्रीन के माध्यम से। तो यहाँ पे डिफिनीशन देखेंगे कि over drive केवल एक सुनिश्चित गति जिसे कट इन स्पीड कहते हैं, यानी जो over drive क्या होता है, एक निश्चित गति पर चलता है, जिसे क्या कहते हैं, कट इन स्पीड भी कहा जाता है। आगे देखेंगे, जो साधारणतः 30 से 50 किलोमीटर प्रति घंटे की परास में लगाया जाता है। जो आपका over drive कब लगाया जाता है, तो 30 किलो, 30 से 50 किलोमीटर प्रति घंटे की परास में लगाया जाता है। ये ऊपर ही लग सकती हैं, यानी ये क्या होता है आपका जो बॉल रिंग होता है, बॉल रिंग के क्या होता है आपका, जो बीचों बीच में आ जाता है तो वह क्या होता है आपका over drive लगा हुआ माना जाता है। वही तो क्या आगे बताया गया। अब ड्राइवर को क्षण भर के लिए अपने पाँव को त्वरक पैडल से हटाना होता है, जिससे इंजन की गति कम हो जाती है। जो आपका त्वरक पैडल पे क्या होता है, आपका जब पैडल पैर रखे होते हैं त्वरक पैडल पे क्या होता है, जो त्वरक पैडल पे रखे होते हैं तो क्या होता है आपका जो इंजन की गति क्या होती है, बढ़ी रहती है। और वहीं पे जो त्वरक पैडल को हटा लेते हैं तो इंजन की गति क्या होती है आपकी, कम हो जाती है। आगे देखेंगे, इसके साथ अपकेंद्री गवर्नर कट इन स्पीड के ऊपर ही विद्युत स्विच को बंद कर देती है। जो यहाँ पे जो त्वरक पैडल पे पैर हटा लेते हैं तो इंजन की गति क्या होती है आपकी, स्लो हो जाती है। वहीं पे जो आपका गवर्नर जनरल विद्युत स्विच का प्लग होता है वो क्या होता है आपका, बंद हो जाता है। आगे देखेंगे, इससे सोलेनाइड ऊर्जा ऊर्जा उत्सर्जित हो जाती है और कुत्ते को ऊपर की ओर ढकेल देती है, परंतु एक वाल्व वलय कुत्ते को आगे बढ़ने से रोकता है। त्वरक पैडल से पांव ऊपर उठाने पर इंजन की गति धीमी हो जाती है और फ्लाई व्हील काम करना आरंभ कर देती है, जिससे over drive की निर्गत सॉफ्ट गियर की बॉक्स में सॉफ्ट की ओवरन कर लेती है। वहीं पे बताया गया कि जो आपका यहाँ पे बताया गया जो over drive का हटना और over drive का लगना, over drive कब लग जाता है, जब आपको त्वरक पैडल से पैर को हटा लेते हैं तो इंजन की स्पीड क्या होती है आपकी, कम हो जाती है, और जो आपका विद्युत स्विच प्लग होता है वो क्या होता है आपका, बंद हो जाता है। और उस सोलेनाइड के माध्यम से जो कुत्ते होते हैं यानी प्लग प्लग होते हैं, प्योल होते हैं, उसे क्या करता है ऊपर की ओर भेज देता है, और ऊपर की भेजने के बाद जो बॉल रिंग होता है इनके बीच में जाके फिक्स हो जाता है, ठीक है, जिनके माध्यम से आपका over drive लग जाता है, ठीक है। तो I hope guys यहाँ पे आपको जो over drive लगना एकदम इजी ढंग से समझ में आया होगा। अब नेक्स्ट बात करें तो over drive किस प्रकार से हटाया जाता है, तो यहाँ पे डिफिनीशन के माध्यम से देखेंगे। डिफिनीशन आपका क्या कहता है कि ऐसा करने के लिए एक त्वरक पैडल को पूर्ण खुली थ्रॉटल की पोजीशन पे आगे की ओर दबा दिया जाता है। जब क्या होता है, त्वरक पैडल को आगे की ओर दबा दिया जाता है तो उनके माध्यम से आगे बात करें, इसके एक फ्रिक डाउन स्विच जो त्वरक पैडल के नीचे लगा होता है, जिससे सोलेनाइड अन्य ऊर्जित की जाती है और क्षण भर के लिए इंजन की प्रज्वलन व्यवस्था भी बंद हो जाती है। प्रज्वलन के बंद होने के कारण इंजन की गति धीमी हो जाती है, जिसके कारण कुत्ते ऊपर की ओर यांत्रिक भार नहीं रहता है और ऊर्जा से कुर्जा वो कुत्ता वापस नीचे चला जाता है, जिससे सूर्य गियर मुक्त हो जाता है। इससे इंजन की एक समान चाल में कोई अंतर नहीं पड़ता है। जब आपको को तो जो त्वरक पैडल होता है, त्वरक पैडल को आगे की ओर दबाया जाता है, ओवर की आगे की ओर दबाने के बाद जो आपका यहाँ पे विद्युत क्या बताया गया था, यहाँ पे जो विद्युत इंजन का प्रज्वलन होता है वो क्या करता है, एक चिंगारियों के माध्यम से जला देता है, जिससे जो आपका इंजन होता है तेजी हो जाता है और तेजी होने के बाद जो आपका प्योल होता है यानी कुत्ता होता है वो ऊपर की ओर भगा देता है और ऊपर की भगाने के बाद आपका जो गियर होता है, सूर्य गियर होता है, वो फ्री हो जाता है यानी मुक्त हो जाता है। मुक्त होने के बाद जो अब आपका over drive लगा होता है वो क्या होता है आपका हट जाता है। ठीक है, तो I hope guys यहाँ पे आपको जो over drive एकदम इजी ढंग से समझ में होगा, किस पोजीशन पे लगता है और किस पोजीशन पे हटता है, एकदम इजी ढंग से समझ में आया होगा। तो बस गाइस आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो, चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने की कोशिश कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।